कि माज़म से आप लोगों पे एक सूचना देना चाहता हूं लगातारा आ रहा हूं सिंगों पे और आप लोगों को सूचित करना चाहूंगा कि 2018 में स्टाफ सर्विस कमिशन, SSC, GD जो भरतिया होती है हवर्णार के लिए 50 लाख लोगों ने फॉर्म बरा, 30 लाख लोगों न आर्मी जिससे फोर्सस को जॉइन करने के लिए, CAPF, असाम राइफर, और आज ये बोधी सरकार, 2018 से, 2021 तक उनको जॉइनिंग नहीं डेती, और ये कहती हम रोजगार देंगे, तोस्टो 14 फरवरी को, देश के कोड़े लिए से, तकरीबन 2 लाख जवान आपके मुहिम में आ रहे हैं, कंदे से कंदे बिराके, किसान मज़ू रहता, आपाद दमाबा, किसान रहता, इनका दमाबा, दोस्तों, ये देढ़ लाख बच्चे, जो कि जवान बन चुके, सेलक्षम हो गया, आपके साथ यहीं बाएंगे, आप 14 फरवरे को, यही आप लोगे साथ कंदर से कंदे मिलाके क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ जवान जो है वो किसान के घर पैदा होता है नेता के घर पैदा नहीं होता है क्या राजना सिंग का बेटा जवान है क्या निर्मना जी के बेटा जवान है क्या स्मिती रालीजी के बच्चे जवान है अमिच्छा के बेटे जवान है नहीं इन्हों ने जवानों को हमारे सामने आप से सो मिते दोर में ख़डा करा है न तो मैं उनके लिए बात कहना चाओंगा एक ही माँ के दो बेटे हैं एक ही माँ के दो बेटे हैं बस करवट बगल के लेते हैं जिसन करवट सीडी कदर लेना उसे निये बाजबा की सरकार को उखार के फैक देंगे अपना होसार रखी उप्रुएक आरा और इस मंच के मादरम से मैं लगों से एक बात कहना चाहूंगा जिनको सरकार के साथ बहुत बात करने की इच्छा होती है बार बार कहते हैं सरकार बात करें सरकार बात करें अरे क्या बात करें भई? बात करने के लिए ने क्या आप लोक? आप लोगाने बात करनी के लिए? नहीं तू क्या बोले? कोई कहते हैby क्या बात करेंगे? क्यों भई? कौन बैता ये तारि tut Mak Вот को ला रहा है? बिल्बापसि घरभापसि एक पार एक साथ बोलेंगे बिल वापसी किसार मजिन एक दोस्तों बेविन्न राज्यों से लोग आपके मंच को देफरे आप ये ना सोचें कि मीडिया आपको नहीं देख रही है ज़दा तारिक से पहले मीडिया को यह आना मजबूर होना पड़ेगा मजबूर होना पड़ेगा तो किसान दोन ने किसान और मज़ूरों के साथ अब देश के चुने होए दोड़ लाग जवान भी आपके साथ कंदे से कंदे मिलाके लड़ने के लिए आने वाले हैं लेकिन समवेधानिक तोर पे हमारा ठाम बहुत जादा समय आपको मूँगा नहीं केवल एक बात बोड़ूगा मोजी जी के चुमले बहुत फेमस होते रहे हैं अब हम लोग भी यहां बैठे हैं और हमारे पास बहुत सारा वक्त है आपस में बात करने के लिए जब मैं यही से घुजरता हूँ तो कुछ बिचार मेरे उपर भी आते हैं तो मैंने सोचा आप लोगों के माध्यम से मोधी जी को बार बार मोधी जी कहता अखंड भारत अखंड भारत अखंड भारत तो मैंने का चलिए चार लाइन के पंक्ते इन के लिए बताई देते हैं ने तो यह मालेंगे तो हमने मोधी जी के लिए कहा आओ कुछ नई बात करते हैं आओ कुछ नहीं बात करते हैं जुमलो की बात फिर कभी करते हैं तुम जा टाम के पास हम single water चलते हैं तुम जाए डानल्ट्राम के पास हम सिंग्रो बार्डर चलते हैं और तुमने माला था वुष्टा अखंड भारत अगर वुष्ट तुम्हें अखंड भारत तुम्हें अखंड भारत दिखलते हैं